तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले सवाल को देखो, तो इस वाले अगर क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है, तो इसमें ये कहा जा रहा है कि ये कौन सा अपना which of the following option use to propagate electromagnetic wave, option can be use to produce, produce हमें प्रोड्यूस करना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चार्ज जब जब इलेक्ट्रोस्टेट पड़े होंगे तो चार्ज के तीन केस पड़े होंगे। फर्स्ट केस में जो चार्ज है वो उसकी वेलोसिटी ज़ीरो होगी, रुका होगा, और एक्सेलरेशन भी ज़ीरो होगा, मतलब चार्ज रेस्ट में होगा। तो अगर कभी भी चार्ज रेस्ट में रहता है तो इसके आसपास जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो तो होती है, पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, सॉरी यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो ज़ीरो होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ एग्जिस्ट करती है। ये यहाँ से लेके थ्योरेटिकली अप टू इन्फिनिटी तक बिखरा रहता है स्पेस में, ठीक है ना। आई होप कि आपको पता होगा ये बात। केस टू में जो चार्ज है उसकी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करता है, तो velocity is not equal to zero but acceleration is equal to zero, मतलब यूनिफॉर्म मोशन, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से अपना चार्ज पार्टिकल चल रहा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चलने दो। तो अगर कोई चार्ज पार्टिकल है प्लस क्यू, वो भी वेलोसिटी से जा रहा है, तो हमेशा याद रखो चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो बनाएगा यार, वो तो उसकी प्रॉपर्टी है। तो इस रीजन में अगर तुम घूमोगे, तो इस रीजन में अगर मैं घूमता हूँ तो मुझे क्या क्या मिलता है इस रीजन में, तो इस रीजन में अगर मैं घूमता हूँ तो मुझे मिलेगा electric field is not equal to zero क्योंकि चार्ज पार्टिकल, और magnetic field is also not equal to zero. तीसरा केस ये होता है नॉन यूनिफॉर्म मोशन। अगर कोई भी चार्ज पार्टिकल है नॉन यूनिफॉर्म मोशन परफॉर्म करता है फिजिक्स में, नॉन यूनिफॉर्म मोशन, तो उस केस में जो चार्ज पार्टिकल है यहाँ से, हाँ ये चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट हो रहा है, velocity is not equal to zero and acceleration is not equal to zero. तो इस चार्ज पार्टिकल के जब रीजन में मैं घूमूंगा तो मुझे तीन चीज़ें मिलती हैं। एक्चुअली ये चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड ऑसिलेट करता, फ्लक्चुएट करता है और वो जनरेट करता है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो electric field is not equal to zero और मैग्नेटिक फील्ड भी नॉट इक्वल टू ज़ीरो, और ये चार्ज पार्टिकल वेव जनरेट करता है जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोलते हैं, ठीक ना। तो ये जनरेट जो है, जनरेट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, मतलब जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, एक्स रे है, गामा रे है, विजुअल लाइट है, ठीक है ना, माइक्रोवेव है, सब एक्सेलरेटिंग चार्ज पार्टिकल की वजह से हो रहा है। तो accelerated charge particle generate magnetic electromagnetic electromagnetic wave. I hope कि मैंने बहुत बेहतर तरीके से समझाया है कंटेंट।